Hello students, welcome to ATP Star, the super learning platform. तो गाइस आज जो हम चैप्टर पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे सेल। हम की पॉइंट्स देखेंगे और देखेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। तो चलिए हम शुरू करते हैं अपना चैप्टर सेल। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं what is cell, cell is the structural and basic unit of life, जिससे कि सारा का सारा फ्लोरा और फोना क्या बना है, ठीक है। अब सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि जो सेल है वो कहाँ से वर्ड डिस्कवर हुआ, तो जो सेल जो वर्ड आया वो आया ग्रीक वर्ड सेलुली से, जिसका मतलब क्या है, रूम, ठीक है। ये आपने ध्यान में रखना है। इस चैप्टर में सबसे जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो है साइंटिस्ट के नाम, कौन सी चीज किस साइंटिस्ट ने डिस्कवर करी थी ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो अब मैंने क्या बोला, cell is the structure and basic unit of life and the branch of science that deals with the study of cell is known as cytology. एक जो सबसे पहले डेड सेल किसने डिस्कवर करी और जो लिविंग सेल वो किसने डिस्कवर करी, जो डेड सेल डिस्कवर करी वो करी थी रॉबर्ट हुक ने, और इस डिस्कवरी के बारे में उन्होंने अपनी बुक के अंदर लिखा और जिस बुक का नाम था माइक्रोफेजिया, ठीक है। अगर मैं बात करूं अब लिविंग सेल की, जो first living cell was discovered by scientist Anton von Leeuwenhoek, ये साइंटिस्ट का नाम आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। अगर सबसे पहले सेल पूछे किसने डिस्कवर करी, रॉबर्ट हुक ने। डेड सेल किसने डिस्कवर करी, रॉबर्ट हुक ने। और लिविंग सेल किसने डिस्कवर करी, एंटोन वॉन ल्यूवेनहॉक ने, ठीक है। अब हम चलते हैं आगे कि आगे क्या है अपना प्रोटोप्लाज्म। अब प्रोटोप्लाज्म क्या है, देखो सेल के अंदर जितना भी जो मटेरियल है, न्यूक्लियस, ऑर्गेनल्स और आपका प्रोटीन, फैट, मिनरल्स, जितनी सारी की सारी चीजें हैं आपकी सेल के अंदर, तो cell is covered by cell wall. तो सेल को, सेल वॉल को अगर मैं हटा दूं तो आप उसको क्या बोलोगे, प्रोटोप्लाज्म। तो अगर मैं प्रोटोप्लाज्म लिखूं, what is protoplasm, a cell without cell wall, आप उसको क्या बोलते हो, प्रोटोप्लाज्म। तो सबसे पहले जो टर्म प्रोटोप्लाज्म किसने दी थी, वो दी थी पुरकिंजी ने इन 1839। एंड जो protoplasm was first discovered by Felix Dujardin, and उसको उन्होंने क्या बोला, सारकोड बोला था, ठीक है। उन्होंने इसको क्या बोला, सारकोड। तो ये ध्यान रखना कि साइंटिस्ट किसके बारे में पूछ रहे हैं, क्या टर्म जिन्होंने डिस्कवर करी थी उनके बारे में पूछ रहे हैं या फिर डिस्कवरी किसने करी थी उनके बारे में पूछ रहे हैं, तो आपने ये ध्यान में रखना है। प्रोटोप्लाज्म मतलब जो जितना भी जो सेल है उनके अंदर water, ion, salt, minerals, protein, vitamin, fat, nucleic acid, ये सारी की सारी किसके अंदर प्रेजेंट होंगी, आपकी प्रोटोप्लाज्म के अंदर मिलेंगी आपको, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं सेल थ्योरी। सबसे पहले बात करते हैं कि सेल थ्योरी किसने दी। देखिए साइंटिस्ट थे दो, कौन कौन थे, शिल्डन एंड स्वॉन, ठीक है। शिल्डन एंड स्वॉन ने सबसे पहले क्या बताया कि सारे के सारे जो प्लांट्स हैं वो किससे मिलके बने हैं, आपके सेल से मिलके बने होते हैं, ठीक है। स्वॉन ने क्या बताया, जितने भी एनिमल्स हैं वो किससे मिलके बने होंगे, सेल से मिलके बने होंगे, ठीक है। ये किसके बारे में बताया, एनिमल्स के बारे में बताया। लेकिन एक साइंटिस्ट और थे जिन्होंने क्या था, जिनका नाम था रुडोल्फ विर्चो। रुडोल्फ विर्चो ने क्या बताया कि जितनी भी नई सेल है that will arise from the pre existing cell. ये किसने बताई थी? रुडोल्फ विर्चो ने बताई थी। ये बात किसने बताई थी? रुडोल्फ विर्चो ने बताई थी। अब सेल थ्योरी अगर पूछे तो किस किसने दिया था? Schleiden, Schwann and Rudolf Virchow. तीनों के कॉम्बिनेशन को आप क्या बोलोगे? आप सेल थ्योरी। तो two biologist Schleiden and Schwann gave the cell theory which was later expanded by the Rudolf Virchow. मतलब तीनों की जो कॉम्बिनेशन है, जो उन्होंने बताया कि यार सेल है, प्लांट की जो आ, सारे के सारे प्लांट्स किससे मिलकर बने? सेल से। एनिमल्स किससे मिलकर बने? सेल से। एंड रुडोल्फ विर्चो ने क्या बताया? All the cell, new cell will arise from the pre existing cell. वो क्या होगा आपका? तीनों की तीनों पोस्टुलेट्स मिलके क्या कहलाएंगे? सेल थ्योरी, ठीक है। अब रुडोल्फ विर्चो पर एक क्वेश्चन आता है, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तीन या चार बार वो क्वेश्चन सेम पूछा गया था कि रुडोल्फ विर्चो ने तब ये बताया the new cell will arise from the pre existing cell. ये टर्म किसने दी थी? ये बताया था रुडोल्फ विर्चो ने, और इसी को इन्होंने क्या बोला? Omnis cellulae e cellula, omnis cellulae e cellula, मतलब the new cell will arise from the pre existing cell. Omnis cellula e cellula वो किसने बताया था? आपका रुडोल्फ विर्चो ने। उसका मतलब क्या है? All the cell will arise from the pre existing cell, ठीक है। तो तीनों की तीनों postulates, all the plants and animals are compose of cell, cell is the basic unit of life and all the cell will arise from the pre existing cell. इन तीनों पोस्टुलेट को मिला के क्या बोलते हैं? सेल थ्योरी, ठीक है। साइंटिस्ट के नाम याद होने चाहिए। रुडोल्फ विर्चो ने क्या बोला था? All the cell will arise from the pre existing cell, जिन्होंने उसको क्या बोला? ओमनिस सेलुला ई सेलुला। ये चीज आपने याद रखनी है, it is very very important, ठीक है। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपने ये चीजें ध्यान में रखनी है। अब हम चलते हैं आगे, टाइप्स ऑफ ऑर्गेनिज्म। दो टाइप के ऑर्गेनिज्म होता है, एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म और एक होता है मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म। यूनिसेलुलर का मतलब क्या है? एक सेल, एक सेल सारे के सारे फंक्शन को कंट्रोल करेगी, वो क्या कहते हैं? Unicellular organism. Multi cellular, multi मतलब बहुत ज्यादा सेल्स सारी की सारी ऑर्गेनिज्म को फंक्शनिंग को कंट्रोल करेंगी, ठीक है। मतलब यहाँ पे एक सेल अलग काम करी, दूसरी सेल अलग काम करी, तीसरी सेल अलग काम करी, इसका मतलब बहुत सारी सेल है। जैसे हमारे बॉडी के अंदर एक्सक्रीटरी सिस्टम अलग है, डाइजेस्टिव सिस्टम अलग है, रेस्पिरेटरी सिस्टम अलग है, रिप्रोडक्टिव सिस्टम अलग है, मतलब अलग अलग सिस्टम्स है, अलग अलग सेल्स है, मतलब वहां पे डिवीजन ऑफ लेबर हो रहा है, एक सेल को सारा का सारा काम नहीं करना पड़ रहा, ठीक है। तो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म मतलब बहुत सारी सेल से मिलकर बना, यूनिसेलुलर का मतलब सेम टाइप की सेल से मिलकर बना है, ठीक है। तो डिवीजन ऑफ लेबर किसके अंदर होगा? यूनिसेलुलर या फिर मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म। जो डिवीजन ऑफ लेबर होगा वो होगा मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म, क्योंकि वहां पर बहुत सारी क्या है, सेल प्रेजेंट है, ठीक है। एग्जाम्पल याद रखना है, यूनिसेलुलर का है अमीबा, और जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है वो क्या है, प्लांट्स एंड एनिमल्स, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि यार प्रोकैरियोट्स क्या होते हैं एंड यूकैरियोट्स क्या होते हैं। And on the basis of type of organism cells are also two types, prokaryotes and eukaryotes. Prokaryote का मतलब क्या है, जो न्यूक्लियस है वो है प्रीमिटिव, ठीक है, जो न्यूक्लियस है वो वेल डेवलप्ड नहीं है, हम उसको क्या बोलेंगे, प्रोकैरियोटिक सेल, ठीक है। ये सेल वो होते हैं जिनके अंदर जो न्यूक्लियस है वो क्या है, वेल डेवलप्ड नहीं है and without the nuclear membrane and nucleolus, for example आपका बैक्टीरिया, ठीक है। एंड यूकैरियोटिक सेल कौन सी होते हैं, eukaryotic cell are those cell जिनके अंदर न्यूक्लियस वेल डेवलप्ड होगा और क्या प्रेजेंट होगी, न्यूक्लियर न्यूक्लियोलस और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन उनके अंदर प्रेजेंट होगी, ठीक है। प्रोकैरियोटिक सेल, प्रो का मतलब क्या है, प्रीमिटिव, you का मतलब क्या है, एडवांस, ठीक है। कैरियोन, कहीं भी, भी बायोलॉजी के अंदर आपको वर्ड दिखता है कैरियोन, कैरियोन का मतलब क्या है, न्यूक्लियस, तो यानी कि प्रीमिटिव न्यूक्लियस का मतलब prokaryotic cell and advanced nucleus का मतलब क्या है, यूकैरियोटिक सेल। अब इससे रिलेटेड हम क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन क्या है, which is the prokaryotic cell among the following. हमें बताना है कि प्रोकैरियोटिक सेल कौन कौन सी है, amoeba, yeast, bacteria and Volvox. मैंने क्या बोला, बैक्टीरिया क्या है आपकी, प्रोकैरियोट है। अब the prokaryotic cell does not contain, prokaryotic cell के अंदर क्या नहीं है, देखिए प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर मैंने अभी बताया जो न्यूक्लियस है वेल डेवलप्ड नहीं होगा, इसके साथ साथ प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर न्यूक्लियर न्यूक्लियर कौन कौन से ऑर्गेनल प्रेजेंट नहीं होंगे, ये क्वेश्चन ध्यान में रखना है। कौन कौन से ऑर्गेनल प्रेजेंट नहीं होंगे, वो ऑर्गेनल्स जिनके पास वेल डेवलप्ड सेल ऑर्गेनल नहीं है, ठीक है। तो अब देखिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है the prokaryote cell does not contain, options क्या क्या हैं, chromosome, plasma membrane, mitochondria and ribosome. तो चलिए इसके लिए हमें नेक्स्ट पढ़ना पड़ेगा कि कौन कौन से डिफरेंसेस हैं प्रोकैरियोट्स एंड यूकैरियोट। देखिए प्रोकैरियोट और यूकैरियोट में मैंने बता दिया कि न्यूक्लियस वेल डेवलप्ड किसके अंदर नहीं होगा, प्रोकैरियोट्स के अंदर होगा, प्रोकैरियोट्स के अंदर न्यूक्लियस वेल डेवलप्ड नहीं होगा, ठीक है। और क्या था, माइटोसिस इसके अंदर नहीं होगी, यूकैरियोट्स के अंदर होगी, और हिस्टोन्स इसके अंदर एब्सेंट होगा। देखो histones are the positively charged protein जो नेगेटिवली चार्ज डीएनए को बांध के रखती है, ठीक है। तो ये किसके अंदर प्रेजेंट होगा आपका, यूकैरियोट्स के अंदर होगा, ना कि किसके अंदर, प्रोकैरियोट्स के अंदर। माइटोकॉन्ड्रिया एब्सेंट होते हैं प्रोकैरियोट्स के अंदर, ये ध्यान में रखना, यूकैरियोट्स के अंदर प्रेजेंट होंगे। और सेवेंटी एस टाइप के राइबोसोम्स किसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, आपके प्रोकैरियोट्स के अंदर। यूकैरियोट्स के अंदर एटी एस टाइप के राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। वैक्यूल्स इसके अंदर एब्सेंट होंगे और लाइसोसोम्स इसके अंदर एब्सेंट होंगे। ये सारी की सारी चीजें आपने ध्यान में रखनी। तो हमारे पास जो क्वेश्चन था वो था प्रोकैरियोट्स के अंदर क्या क्या नहीं होता, क्रोमोसोम, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, माइटोकॉन्ड्रिया और राइबोसोम। तो राइबोसोम किसके अंदर एब्सेंट होता है आपका, प्रोकैरियोट्स के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट हम चलते हैं शेल शेप। देखिए जो अलग अलग टाइप की सेल की शेप होती है, किसी के अंदर ब्रांच होती है, किसी के अंदर श्रिंक टाइप की सेल होती है, किसी का साइज बहुत बड़ा होता है। तो ये चीजें आपने ध्यान में रखनी है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं, सबसे लार्जेस्ट साइज की जो सेल है वो क्या है, ऑस्ट्रिच एग। स्मॉलेस्ट टाइप की सेल किसके पास है? देखिए स्मॉलेस्ट टाइप के अंदर आपकी दो चीजें आती है, वो स्मॉलेस्ट सेल जिसके पास सेल वॉल नहीं है और वो स्मॉलेस्ट सेल जिसके पास सेल वॉल है। तो अगर मैं बात करूं कि जो लार्जेस्ट सेल है, largest cell is the ostrich egg and the longest cell is the nerve cell, ठीक है। And the smallest cell is known as PPLO, जिसको आप माइकोप्लाज्मा भी बोलते हो। और पीपीएलओ की जो फुल फॉर्म है ये आपने ध्यान में रखनी है, प्लूरो निमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म, ठीक है, प्लूरोनिमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म। ये स्मॉलेस्ट सेल है जिसके पास सेल वॉल नहीं है, इसके पास सेल वॉल नहीं आती। अगर क्वेश्चन ये आए smallest cell without cell wall, तो उसका आंसर क्या होगा, माइकोप्लाज्म। अगर ये आए smallest cell with cell wall, तो क्या आएगा, बैक्टीरिया। बैक्टीरिया के पास सेल वॉल है जो पेप्टाइडोग्लाइकन से मिलकर बनी है, ठीक है। लेकिन अगर मैं बात करूं स्मॉलेस्ट सेल जिसके पास सेल वॉल नहीं है, तो जिसके पास सेल वॉल नहीं है वो क्या हो जाएगा आपका माइकोप्लाज्म। लॉन्गेस्ट सेल आपकी nerve cell, largest cell is the ostrich egg cell, ठीक है। अब हम चलते आगे, what are the components of cell. तो देखिए कंपोनेंट्स ऑफ सेल क्या है, तीन इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स है सेल के, plasma membrane, nucleus and cytoplasm. ये हम एक एक करके पढ़ेंगे। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं प्लाज्मा मेम्ब्रेन की, प्लाज्मा मेम्ब्रेन को आप प्लाज्मा लीमा भी बोल सकते हो या फिर आप सेल मेम्ब्रेन भी बोल सकते हो। इनके काम क्या है, देखिए it is found in both plant and animal cell. जो सेल वॉल है वो सिर्फ प्लांट के अंदर प्रेजेंट होती है, सेल मेम्ब्रेन, प्लाज्मा मेम्ब्रेन या फिर प्लाज्मा लीमा आपका प्लांट के अंदर भी मिलेगी और आपकी एनिमल के अंदर भी मिलेगी, ठीक है। It is the limiting boundary of each cell which separate the cytoplasm from its surrounding. मतलब जितना भी कंटेंट है बाहर के सराउंडिंग से सेपरेट करने वाला कौन है, आपकी cell membrane. It is found in both plant and animal cell. It is the outermost covering of cell in case of animal and lies below the cell wall in case of plant. अगर मैं प्लांट की बात करूं, प्लांट सेल की बात करूं, तो ये क्या है आपकी सेल मेम्ब्रेन, और प्लांट के ऊपर क्या प्रेजेंट होगी आपकी सेल वॉल प्रेजेंट होगी, ठीक है। तो मतलब ये क्या बोला कि जो प्लांट सेल है इसके ऊपर एक और कवरिंग प्रेजेंट होगी जिसको आप क्या बोलते हो, cell wall, and it is made up of the proteins and lipid which protein are embedded in the lipids layer. Structure देखेंगे तो ये वाली लाइन आपको समझ में आएगी। Plasma membrane is the selectively permeable membrane and it allows the permits the entry and exit of small some material in and out of the cell. देखो एक होती है सिलेक्टिवली परमेबल, एक होता है सेमी परमेबल। देखिए प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ऊपर पोर प्रेजेंट है, ठीक है। अगर सारे के सारा जो मटेरियल है अगर अंदर चला जाए तो इसका मतलब है सेमी परमेबल। अगर सिलेक्टिवली परमेबल का मतलब क्या है कि वो पार्टिकल्स अंदर जा रहे हैं, वो आ, मतलब मटेरियल अंदर जा रहा है जो हमारे लिए रिक्वायर्ड है, आप उसको क्या बोलते हो, सिलेक्टिवली परमिएबल, ठीक है। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या है, plasma membrane is the selectively permeable. मतलब अगर ये एक सेल है, ठीक है, सेल के ऊपर पोर है यहाँ पर, तो अगर मतलब ये पोर भी चला गया, ये ट्रायंगल वाला भी चला गया, ये स्क्वायर वाला भी चला गया, तो इसका मतलब सब चला गया, जो पोर के अंदर फिट होगा सब चला जाएगा, उसको क्या बोलते हैं आप, सेमी परमेबल। सिलेक्टिवली परमेबल का मतलब क्या है, भैया मुझे तो सिर्फ स्क्वायर ये चाहिए, स्क्वायर चाहिए, तो सिर्फ स्क्वायर ही इसके अंदर से क्या होगा, पास करेगा, इसका मतलब सिलेक्टिवली परमेबल है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि सबसे पहले जो स्ट्रक्चर थी वो किसने डिस्कवर की थी। It is again very very important कि एक मॉडल आया था जिसका नाम था फ्लूइड मोजाइक मॉडल, जो सबसे वाइडली एक्सेप्टेड था, जिसने क्या बताया, प्लाज्मा मेम्ब्रेन की स्ट्रक्चर बताई कि जो plasma membrane is made up of proteins and lipids, ठीक है। तो उस मॉडल का नाम था फ्लूइड मोजाइक मॉडल, और उस फ्लूइड मोजाइक मॉडल को किसने दिया था, सिंगर एंड निकोलसन ने उनको उस मॉडल को दिया था। Scientist is again very very important, तो ये आपने ध्यान में रखना है। It is the quasi fluid state, it is 75% angstrom thickness and it is flexible and can be folded, broken and reunited. हम देखते हैं अब आगे स्ट्रक्चर। देखिए मैंने क्या बोला कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है it is made up of the lipid bilayer, और उसके ऊपर क्या प्रेजेंट होगी आपकी प्रोटीन। देखिए ये लिपिड बाई लेयर है, यहाँ पर लिपिड बाई लेयर और बीच में आपकी क्या प्रेजेंट होगी, प्रोटीन। दो टाइप की प्रोटीन होती है, एक होती है जो बाहर प्रेजेंट है जिसको आप क्या बोलते हो, एक्सट्रिंसिक प्रोटीन। अगर यहाँ पर जो प्रोटीन प्रेजेंट है जो बाहर, आप उसको क्या बोलते हो आप, एक्सट्रिंसिक प्रोटीन। अगर अंदर तक जो प्रोटीन प्रेजेंट है आप उसको क्या बोलोगे, इंट्रिंसिक प्रोटीन। ये क्या होगी, लिपिड बाई लेयर, मतलब सैंडविच की तरह काम करेगा, lipid bilayer, lipid bilayer और बीच में क्या होगी, प्रोटीन। अब देखो अगर मैं बात करूं यहां से लिपिड ट्रांसपोर्ट होना है, ठीक है, लिपिड ट्रांसपोर्ट होना का मतलब ये भी लिपिड है, ये भी लिपिड है, इजिली ट्रांसपोर्ट हो जाएगा। अगर मैं बात करूं वाटर के मॉलिक्यूल को ट्रांसपोर्ट होना है, ठीक है, ऐसे मॉलिक्यूल्स को ट्रांसपोर्ट होना है जो वाटर सॉल्यूबल है, ना कि लिपिड सॉल्यूबल है, तो कैसे आएगा, तो यहाँ पर जो प्रोटीन प्रेजेंट होती है जिनको आप कैरियर प्रोटीन कहते हो, वो यहाँ से लेके अंदर आपकी लेके आएंगी, ठीक है, समझ में आया। तो इसका मतलब लिपिड बाई लेयर, ठीक है, और बीच में क्या होंगी आपकी प्रोटीन, जो एक सैंडविच की तरह काम करेगा, lipid bilayer and protein. Protein बाहर भी प्रेजेंट हो सकती है और अंदर भी प्रेजेंट होती है। जो बाहर प्रेजेंट होंगी उसको आप क्या बोलते हो, एक्सट्रिंसिक प्रोटीन, और एक्सट्रिंसिक प्रोटीन का ही दूसरा नाम क्या है आपका, पेरिफेरल प्रोटीन। अगर ऐसे प्रोटीन जो अंदर प्रेजेंट है आप उनको क्या बोलते हो, इंट्रिंसिक प्रोटीन या फिर इंटीग्रल प्रोटीन। इनको आप क्या बोलते हो, इंटी, इंटीग्रल प्रोटीन या फिर इंट्रिंसिक प्रोटीन, ठीक है, समझ में आया। अब हम चलते हैं आगे।
आगे अपना टॉपिक क्या है, फ्लूइड मोज़ाइक मॉडल। ये वही सारी की सारी चीजें हैं जो मैंने आपको बता दी है कि एक मोज़ाइक अरेंजमेंट दिखेगी आपको, ठीक है, और the membrane protein can be classified into peripheral protein and integral protein, ठीक है। फ्लूइड मोज़ाइक मॉडल का नाम याद रखना है आपने। फंक्शन क्या क्या है प्लाज्मा मेम्ब्रेन के, to regulate the movement of molecule inside and outside of the cell, to help in the maintaining the distinct composition of the cell. मतलब सारी की सारी जो चीजें को ट्रांसपोर्ट कौन करेगा, आपकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन, और वो भी सिलेक्टिवली परमेबल है। इसका मतलब कुछ भी चीजें पास नहीं होंगी, वही चीज पास होंगी जो हमारी बॉडी के लिए रिक्वायर्ड है, ठीक है। अब हम चलते हैं कि the transportation of molecules through the plasma membrane can be done with the help of two ways, ठीक है। दो वेज क्या क्या है उनके, एक तो है आपका डिफ्यूजन और दूसरा क्या है ऑस्मोसिस। यहां से क्वेश्चन आता है, it is again very very important, ठीक है। क्या ऑस्मोसिस होता है, क्या एंडोस्मोसिस होता है, क्या एक्सोस्मोसिस होता है, क्या डिफ्यूजन होता है, ये सारी की सारी चीजें आपने ध्यान में रखनी है। तो अगर मैं बात करूं डिफ्यूजन का, it is the movement of solutes और ions from higher concentration to lower concentration, ठीक है। मोमेंट सोल्यूट का या फिर आयन का हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन, उसको हम क्या बोलते हैं, डिफ्यूजन बोलेंगे, ठीक है। यहाँ पर कोई एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि जहां पर चीज ज्यादा है, जहां पर चीज कम है, वहां पर मतलब, अ, विदाउट एनी एनर्जी ट्रांसपोर्ट हो रहा है, हम उसको क्या बोलते हैं, पैसिव ट्रांसपोर्ट, जहां पे कोई भी एनर्जी रिक्वायर्ड नहीं होती। अब हम बात करेंगे कि ऑस्मोसिस क्या है। ऑस्मोसिस का मतलब क्या है, मूवमेंट ऑफ सॉल्वेंट और water from higher concentration to lower concentration through a semi permeable membrane, ये ध्यान में रखना है, ठीक है। मतलब सॉल्वेंट के movement through a semi permeable membrane, आप उसको क्या बोलते हो, ऑस्मोसिस। अब है एंडोस्मोसिस और एक्सोस्मोसिस क्या है। एंडो का मतलब है अंदर की तरफ, अगर मूवमेंट ऑफ सॉल्वेंट अगर बाहर से अंदर की तरफ आए एंडोस्मोसिस, अगर अंदर से बाहर की तरफ जाए तो आप उसको क्या बोलते हो, आप एक्सोस्मोसिस, ठीक है। अब हम बात करते हैं types of solution on the basis of the concentration. तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं हाइपोटोनिक और हाइपरटोनिक क्या होता है, तो मैं ये आपको एक, अ, डायग्राम के थ्रू समझाना चाहती हूँ। तो देखिए ये एक मैंने बीकर लिया है, ठीक है, ये मैंने सेपरेट कर दिया with the help of semi permeable membrane. यहाँ पर थाउजेंड मॉलिक्यूल्स हैं किसके, वाटर के, यहाँ पर भी थाउजेंड मॉलिक्यूल है वाटर के, लेकिन यहाँ पर हंड्रेड, अ, मॉलिक्यूल हैं किसके, सॉल्यूट के, और यहाँ पर टू हंड्रेड मॉलिक्यूल हैं किसके, सॉल्यूट के, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, hundred molecules are associated with the, uh, hundred molecules of water and यहाँ पर two hundred molecules of solute are associated with the, uh, two hundred molecules of water. तो यहाँ पर जो नेट बच गया अपने पास वो क्या बचा, पानी कितना, नाइन हंड्रेड एम एल, और यहाँ पर जो मोमेंट, यहाँ पर जो नेट बचा वो कितना बचा आपका, एट हंड्रेड एम एल। तो इसका मतलब है मोमेंट कहाँ से हो रही है आपकी, ए टू बी, ठीक है, मोमेंट कहाँ से हो रही है आपकी, ए टू बी। लेकिन अगर यहाँ पर टू हंड्रेड, अ, मॉलिक्यूल्स है किसके, सॉल्यूट के, तो इसका मतलब ये क्या है, हाइपरटोनिक। ये क्या है आपकी, हाइपरटोनिक।
आप उसको क्या बोलोगे आप? हाइपरटोनिक। और यहाँ पर 100 ही है तो आप इसको क्या बोलते हो? हाइपोटोनिक, ठीक है, आप उसको क्या बोलते हो? हाइपोटोनिक। तो देखिए हाइपो टू हाइपोटोनिक ही क्या कहलाएगा आपका? मोमेंट हाइपो टू हाइपरटोनिक, उसको ही क्या बोलते हैं आप? ऑस्मोसिस। उसको क्या बोलते हैं आप? ऑस्मोसिस। समझ में आया? ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पर 100 molecules these are associated with the 100 molecules of water, 200 molecules of solute are associated with the 200 molecules of water. तो रिमेनिंग कितना बचा? 800, यहाँ पर 900। तो मोमेंट कहाँ से होगी? 900 टू 800 ना, क्यों? हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन। अगर मैं यही बात सोल्यूट के टर्म में बोलूं, ये किसके टर्म में बोला मैंने? सॉल्वेंट के टर्म में। अगर मैं यही बात सोल्यूट के टर्म में बोलूं तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पर 200 मॉलिक्यूल्स है सोल्यूट के, तो इसका मतलब this is hypotonic. अगर यहाँ पर 100 मॉलिक्यूल्स है सॉल्यूट के तो इसका मतलब ये क्या है, this is hypotonic. तो यहाँ पर जो मूवमेंट हो रही है वो क्या हो रही है आपकी, हाइपो टू हाइपरटोनिक हो रही है। ठीक है, समझ में आया। अब देखिए इसके अंदर दो केसेस है। अगर मैं एक सेल लेती हूँ, ठीक है, ये मैंने एक सेल ली है और ये भी मैंने एक सेल ली है, ठीक है, ये मैं ली है एनिमल सेल, और यहाँ पर मैंने लिया है आपका हाइपरटोनिक, यहाँ पर क्या लिया है मैंने हाइपरटोनिक सॉल्यूशन, और यहाँ पर क्या लिया है मैंने हाइपोटोनिक सॉल्यूशन लिया है। ठीक है, तो देखिए अगर मैं बात करूं कि यहाँ पर जो मोमेंट है हाइपर, अगर बाहर हाइपर है तो अंदर क्या होगा, हाइपो होगा, और अगर बाहर हाइपो है तो अंदर क्या होगा आपका, हाइपर होगा। ठीक है, अब देखिए मोमेंट कैसे होगी, मोमेंट क्या बताया मैंने, hypo to hypertonic, hypo to hypertonic अगर मोमेंट होगी तो इसका मतलब क्या है, जितना भी जो वाटर मॉलिक्यूल्स है वो कहाँ पे जाएंगे, अंदर से लेके बाहर की तरफ जाएंगे। अ-, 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 अंदर से लेके अगर बाहर की तरफ जाएंगे तो सेल साइज क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। ठीक है, सेल साइज क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो गया। अगर मैं बात करूं हाइपर टू हाइपोटोनिक तो यहाँ पे जो मूवमेंट कैसे होगी आपकी, हाइपो टू हाइपरटोनिक मूवमेंट होगी। तो इसका मतलब जो मटेरियल आएगा सारा का सारा किसके अंदर आएगा, सेल के अंदर, और यहाँ पर जो साइज क्या हो जाएगा आपका, इंक्रीज हो जाएगा। अगर साइज इंक्रीज होगा तो इसका मतलब cell will become turgid and ultimately burst. ठीक है, और अगर मैं यही बात किसके अंदर करूं, इस केस के अंदर बात करूं तो मतलब सेल का जो साइज क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, cell will become shrink and flaccid. ठीक है, cell will become shrink and flaccid. ठीक है, समझ में आया। तो ये वाली बात थी आपकी किसके अंदर, ये वाली बात थी किसके अंदर, आपकी एनिमल सेल। अगर मैं यही प्लांट के अंदर, अ, बात करूं तो यहां पर भी आपके पास क्या केसेस होंगे, दो केसेस होंगे। ठीक है, ये मैंने ले ली क्या, प्लांट सेल। प्लांट सेल को भी एक बार मैंने किसके अंदर रखा, आपका हाई पर के अंदर रखा, और दूसरा किसके अंदर रखा मैंने, हाइपो के अंदर रखा। ठीक है, अब यहां पर देखिए जो मोमेंट है वो कहां से हो रही है, हाइपर है तो मोमेंट हमेशा क्या होगी, हाइपो टू हाइपर, मतलब मोमेंट क्या होगी आपकी बाहर, यहाँ पर भी, और यहाँ पर जो मोमेंट है वो क्या होगी आपकी बाहर से अंदर, क्योंकि बाहर अगर हाइपो है तो अंदर क्या होगा आपका, हाइपर होगा। ठीक है, तो देखिए मोमेंट कौन सी हो रही है, अंदर से बाहर, तो यहाँ पर भी सेल साइज will decrease.
ठीक है, और यहाँ पे सेल साइज will increase, लेकिन सेल बर्स्ट नहीं होगी। क्यों? क्योंकि सेल को प्रोटेक्ट करने के लिए सेल वॉल है, ठीक है। और यहाँ पर जो सेल होती है आप उसको क्या बोलोगे? प्लाज्मोलाइज्ड सेल। वो क्या होगा आपका? प्लाज्मोलाइज्ड सेल, क्योंकि जितना भी जो मटेरियल है वो साइड में डिपॉजिट होना शुरू हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर जो साइटोप्लाज्म है आपका प्रोटोप्लाज्म है, यहाँ पर सारा का सारा श्रिंक बन जाता है, इसलिए सेल का साइज डिक्रीज हो जाएगा और जो सेल कहलाएगी प्लाज्मोलाइज्ड सेल। अगर दोबारा से वाटर के अंदर इसको रख देंगे तो दोबारा से, uh, it will regain its shape. समझ में आया? अब हम देखते हैं सेल वॉल के बारे में। देखो जो सेल है it is the outermost covering of the plant cell, it is absent in animal cell, mainly it is made up of the calcium and magnesium pectate की मिलके बनी है, ठीक है। और जो बात है मेन जो सेल वॉल का फंक्शन क्या है, स्ट्रॉन्ग है ना, स्ट्रेंथ प्रोवाइड करेगी और प्रोटेक्शन में हेल्प करेगी। अब हम करते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या है अपना, the plant cell become turgid. Turgid कब बनेगी? जब, अ, जो मूवमेंट है वो कहाँ से हो, बाहर से अंदर की तरफ हो, तभी तो सेल साइज इंक्रीज हो जाएगा, cell will become turgid and finally it will burst. तो जो मूवमेंट है वो कहाँ से हो रही है, बाहर से अंदर की तरफ मूवमेंट हो रही है, तो इसका मतलब क्या होगा, endosmosis. Who has given the word cell? Cell किसने दिया था सबसे पहले? आपने रॉबर्ट हुक ने सेल दिया था, ठीक है। According to the cell theory, new cell arise, uh, new cell originate from the dead cell, all the cell originate from the pre existing cell, every organism start its life in the form of multicellular and none of these, ठीक है। तो यहाँ से जो आपका आंसर क्या हो जाएगा, all the cell will originate from the pre existing cell. ये किसने दिया था? रुडोल्फ विर्चो ने दिया था। मैंने उस टाइम पे भी आपको बताया था, it is very very important. All the, uh, next question है, an animal cell shrink. Animal cell shrink हो रही है तो इसका मतलब जो मूवमेंट कहाँ से हो रही है, अंदर से बाहर की तरफ आ रही है। कब आती है? When placed in a concentrated sugar solution, such a solution is known. कैसे उसमें श्रिंक करती है सेल? जब मूवमेंट अंदर से बाहर की तरफ जाती है और जो सॉल्यूशन क्या हो जाएगा आपका, हाइपरटोनिक हो जाएगा, ठीक है। ये मैंने आपको बताया था, यहाँ पर भी आप दोबारा से देख सकते हैं। अ, यहाँ पर ये मैंने बताया था सेल का साइज डिक्रीज हो जाएगा when it is kept in the hypertonic solution, ठीक है। अब हम करते हैं next question, who propose the cell arise from the pre existing cell? Rudolf Virchow ने बताया था, ठीक है, ओमने सेलुला ई सेलुला दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, plant cell can withstand a greater changes in surrounding medium than the animal cell. मतलब जो प्लांट सेल है वो ज्यादा एडवर्स कंडीशन, अ, सह सकती हैं as compare to animal cell. ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो प्लांट सेल के पास क्या होता है, सेल वॉल होती है, ठीक है। सेल वॉल ही प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है, सेल वॉल ही स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती है, ठीक है। अब हम चलते हैं आगे। आगे हमारा जो टॉपिक है वो है एक क्वेश्चन और है, cell will plasmolyse if it is placed in. Cell plasmolyse कब फील करेगी? When it is placed in hypertonic solution. ये भी हम क्वेश्चन कर चुके हैं। The name protoplasm was coined be discovered नहीं, यहाँ क्या दिया है, क्वाइंड। तो क्वाइंड किसने दिया था? पुरकिंजे ने, ठीक है। अगर यहाँ पर डिस्कवरी पूछी होती तो आप क्या लिखते हैं, डुजार्डिन, ठीक है। और उन्होंने क्या बोला था उसको, सार्कोड बोला था, ठीक है। अब हम करते हैं question, plasma membrane is made up of protein plus lipid से मिलके बनी है, both A and B. Plasmolysis in plant cell is defined as, plasmolysis का मतलब क्या है, सेल श्रिंक कर रही थी ना, तो देखो क्वेश्चन है plasmolysis in a plant cell defined as, options क्या है हमारे पास? Breakdown of plasma membrane, hypotonic medium, shrinkage of protoplasm in hypertonic medium, shrinkage of nucleoplasm and breakdown of nuclear membrane. तो यहाँ से जो प्लाज्मोलाइसिस का मतलब क्या है? श्रिंकेज। श्रिंकेज कब हुई थी? When it is placed in the hypertonic medium, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा आपका? प्लाज्मोलाइसिस हो जाएगा, ठीक है। अब हम करते हैं आगे, What will happen to the cell if the medium has lower concentration of the water than the cell? जल्दी बताइए, सेल का अगर कंसंट्रेशन लोअर है, ठीक है, of water than the cell, तो सेल will become shrink. जो मोमेंट है वो क्या होगी? एंडोस्मोसिस या एक्सोस्मोसिस? जो मोमेंट है वो क्या होगी आपकी? एक्सोस्मोसिस होगा, ठीक है। तो ये आपने ध्यान में रखना है। नेक्स्ट चलते हैं हम न्यूक्लियस के बारे में। देखिए जो न्यूक्लियस है सेल का मास्टर कंट्रोल, जितनी भी जो एक्टिविटी होंगी सेल की वो कौन कंट्रोल करेगा? न्यूक्लियस कंट्रोल करेगा, ठीक है। तो न्यूक्लियस की सबसे पहले क्या होती है? डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर होती है, outer membrane and inner membrane, ठीक है। आउटर मेम्ब्रेन होगी, इनर मेम्ब्रेन होगी और बहुत ज्यादा chromatin thread like structure present होंगी जो बाद में कंडेंस्ड होकर क्या बनाएंगी आपकी क्रोमोसोम होंगे। ये न्यूक्लियस और न्यूक्लियस के अंदर क्या होगा आपका? न्यूक्लियोप्लाज्म। न्यूक्लियोप्लाज्म भी क्या है? साइटोप्लाज्म है, लेकिन यहाँ पर जो न्यूक्लियोप्लाज्म है वो किसका है आपका? न्यूक्लियस का। That's why it is nucleoplasm हो गया, ठीक है। और ये आपका न्यूक्लियर एनवेलप, न्यूक्लियर एनवेलप मतलब outer membrane and inner membrane. तो ये स्ट्रक्चर है किसकी? आपकी न्यूक्लियस की। Nucleus is the most important organelle because, because it is the headquarter of the cell, it will control all the biological function, ठीक है। It was discovered by Robert Brown in 1831। Again it is very important. In eukaryotes a well defined nucleus is present, ये हम बात कर चुके हैं, दैट्स वाई, uh, वो यूकैरियोट्स है। यू का मतलब क्या? एडवांस्ड न्यूक्लियस। प्रोकैरियोट्स का मतलब क्या है? प्रिमिटिव न्यूक्लियस, ठीक है। डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर है, covering called nuclear membrane. Nuclear membrane has pores which regulate the movement of material in and out of the cell, ठीक है। और जिसके साइटोप्लाज्म को आप क्या कहते हो? न्यूक्लियोप्लाज्म बोलते हो, ठीक है। न्यूक्लियोप्लाज्म मतलब साइटोप्लाज्म है, ठीक है। अगर ये मसल का होता तो सार्कोप्लाज्म बोलते, अगर ये न्यूक्लियस का है तो हम इसको क्या बोलेंगे? न्यूक्लियोप्लाज्म। और इसको आप और क्या बोल सकते हो? कैरियोलिम्फ बोल सकते हो, ठीक है। क्लियर है, यहाँ तक समझ में आया। अब हम आगे चलते हैं न्यूक्लियोलस। न्यूक्लियोलस क्या है? It was the first observe by Fontana. It is without any limiting membrane and it is a structure in which ribosomes are formed, ठीक है। यहाँ पर क्या बनते हैं आपके? राइबोसोम बनते हैं। न्यूक्लियस का फंक्शन क्या है? It control all the metabolic activity of the cell and regulate the cell cycle and it helps in the transmission of the hereditary characters from the parents to offspring. कौन करेगा? आपका न्यूक्लियस करेगा। तो न्यूक्लियस से जितनी भी, अ, सेल के अंदर बायोलॉजिकल एक्टिविटी है वो कौन कंट्रोल कर रहा है? आपका न्यूक्लियस कंट्रोल कर रहा है, ठीक है। अब हम चलते हैं आगे।
अपना आगे क्या है कि क्वेश्चंस कर लेते हैं। Nucleus of the cell was discovered by, nucleus किसने डिस्कवर किया था? रॉबर्ट ब्राउन ने। और सेल किसने डिस्कवर करी थी? रॉबर्ट हुक ने। आपका आंसर क्या आ जाएगा? C. In living cell synthesis of ribonucleic acid take place in, कहां पर होंगी? न्यूक्लियस के अंदर, ठीक है। In eukaryotes is separated from the cytoplasm by double layered membrane and it directs the life process. मतलब कौन सी ऑर्गेनल है जो सारे के सारे फंक्शंस को कंट्रोल करेगी, वो कौन है? आपकी न्यूक्लियस। तो यहाँ से जो आंसर will be nucleus, ठीक है, समझ में आया। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, सॉरी क्वेश्चंस कर लेते हैं। Nuclear membrane is the double membrane structure and it is porous, ठीक है, ये क्या है आपकी पोरस है। Nucleosome present in the eukaryotic cell is a part of chromosome, ठीक है, is a part of chromosome. The nucleolus helps in the formation of, nucleolus क्या बनाएगा? अभी मैंने बताया न्यूक्लियस किसने डिस्कवर किया था? फॉन्टाना ने डिस्कवर किया था, जहां पर राइबोसोम बन रहे थे, और राइबोसोम बाद में क्या बनाते हैं? आपकी प्रोटीन बनाते हैं। That's why ribosomes are known as protein factory, ठीक है, समझ में आया। तो यहाँ से जो ऑप्शन है lysosome, peroxisome, ribosomes and centrosome, तो यहाँ से आंसर क्या आ जाएगा आपका? राइबोसोम हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं हम साइटोप्लाज्म की तरफ। यहाँ से क्वेश्चन आना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से जो क्वेश्चन आता है ना वही आता है कि वो डबल मेम्ब्रेन है या फिर सिंगल मेम्ब्रेन है, ठीक है, या फिर मेम्ब्रेन ही नहीं है। ये चीजें आपने ध्यान में रखनी है। तो साइटोप्लाज्म क्या है? It is the both the biosynthetic and catabolic pathway, मतलब यहाँ पर चीजें टूटेंगी भी और चीजें बनेंगी भी, ठीक है। साइटोसोल क्या है? Aqueous soluble part contain various fibrous protein और सेल ऑर्गन, मतलब इसके अंदर साइटोसोल भी है, क्या है? सेल ऑर्गन, बहुत सारे इसके अंदर सेल ऑर्गेनल प्रेजेंट होते हैं। यहाँ से क्वेश्चन क्या है कि डबल मेम्ब्रेन है, सिंगल मेम्ब्रेन है या फिर नॉन मेम्ब्रेनस सेल ऑर्गेनल है। डबल मेम्ब्रेन कौन कौन से हैं आपके? अभी हमने पढ़े न्यूक्लियस हो गया, माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, क्लोरोप्लास्ट, ये क्या है? डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर, ये ध्यान में रखना है। डबल मेम्ब्रेन कौन से स्ट्रक्चर है आपका? न्यूक्लियस है, माइटोकॉन्ड्रिया है और आपका क्या है? क्लोरोप्लास्ट है, ठीक है। अब सिंगल मेम्ब्रेन क्या क्या है? Single membrane endoplasmic reticulum, Golgi bodies, lysosomes and vacuoles, ठीक है। अब बात करते हैं non membranous cell organ. Non membranous के अंदर क्या हो गया आपका? राइबोसोम एंड साइटोस्केलेटल एलिमेंट्स, ठीक है। तो देखिए जो non membranous bound structures is the characteristics of prokaryotes, ठीक है। नॉन मेम्ब्रेनस बाउंड स्ट्रक्चर ऐसा नहीं कि वो यूकैरियोट्स के अंदर नहीं प्रेजेंट होंगे, बिल्कुल प्रेजेंट होंगे, लेकिन non membranous bound structure prokaryotes के अंदर होंगे और जो मेम्ब्रेनस जो बाउंड स्ट्रक्चर है वो किसके अंदर प्रेजेंट होंगे आपका? यूकैरियोट्स के अंदर प्रेजेंट होंगे। तभी हमने बोला था कि जो माइटोकॉन्ड्रिया है ना वो कहां पर प्रेजेंट होता है आपका? यूकैरियोट्स के अंदर, प्रोकैरियोट्स के अंदर नहीं होता, ठीक है, समझ में आया। लेकिन मैंने बोला था राइबोसोम जो सेवेंटी एस राइबोसोम है प्रोकैरियोट्स के अंदर होते हैं और यूकैरियोट्स के अंदर क्या होते हैं? एटी एस टाइप के राइबोसोम। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो नॉन मेम्ब्रेनस बाउंड स्ट्रक्चर है it is present in both prokaryotes and eukaryotes, लेकिन, लेकिन वो कहाँ प्रेजेंट नहीं होती आपकी?
प्रोकैरियोट्स के अंदर भी होती है और यूकैरियोट्स दोनों के अंदर होती है। सिर्फ जो मेम्ब्रेनस बाउंड स्ट्रक्चर है वो आपका सिर्फ यूकैरियोट्स के अंदर प्रेजेंट होगी, ठीक है। अब हम चलते हैं आगे, क्वेश्चन करते हैं। Which one of the following cell organelle does not possess the double layered covering? Double layered covering कौन कौन से ऑप्शंस हैं? Chloroplast, mitochondria, nucleus and vacuole. तो मैंने बताया था chloroplast, mitochondria and nucleus, these are double membrane bound structure. तो यहाँ से आपका आंसर क्या हो जाएगा? आपका वैक्यूल हो जाएगा, ठीक है। अब है mitochondria. Mitochondria is known as power house of the cell. आपने बहुत बार सुना होगा कि जो एटीपी जो बनती है, जो एनर्जी बनती है, जो करेंसी है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, वो कहां पर बनती है? वो बनती है माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। तो ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंट है कि which one of the organelle is known as power house of the cell. तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? माइटोकॉन्ड्रिया हो जाएगा। Mitochondria is the rod shaped structure found in cytoplasm and all the eukaryote cell except mammalian RBC. जो मैमेलियन जो मैच्योर आरबीसी है उसके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट नहीं होगा, लेकिन बाकी सबके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होगा। These are also absent in prokaryotes. क्यों? क्योंकि डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर है ना, किसके अंदर प्रेजेंट नहीं होगी? प्रोकैरियोट्स के अंदर नहीं होगी। And it is known as power house of the cell या फिर स्टोरेज बैटरी, क्योंकि जितनी भी जो एटीपी बनती है वो किसके अंदर बनेगी? आपकी माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर बनेगी, ठीक है। It is double membrane structure where outer membrane has specific protein while inner membrane is folded inside to form the projection called crista. मतलब जो आउटर मेम्ब्रेन है वो ऐसे ही रहेगी, लेकिन जो इनर मेम्ब्रेन है, इनर मेम्ब्रेन के पास बहुत ज्यादा ऐसे फोल्डिंग प्रेजेंट होंगे और उन फोल्डिंग को आप क्या कहते हो? क्रिस्टा कहते हो, ठीक है। क्रिस्टा के ऊपर क्या होता है कि ATP synthesizing unit called oxysome और F1 particles are present on crista. देखो आउटर मेम्ब्रेन ये होगी, इनर मेम्ब्रेन क्या है? फोल्डेड, और इस फोल्डेड के ऊपर क्या प्रेजेंट होंगे आपके? ऑक्सीसोम्स होंगे, और यही ऑक्सीसोम्स क्या बनाते हैं आपके? एटीपी बनाने में हेल्प करते हैं, जिसके पास एटीपी सिंथेटेज एंजाइम प्रेजेंट होता है, ठीक है। Space present between outer and inner membrane, आप उसको क्या बोलते हो? पेरी माइटोकॉन्ड्रियल स्पेस बोलते हो, ठीक है। The fluid present in the mitochondria is known as matrix and it is the site of Krebs cycle. It is again very important. जो क्रेब्स साइकिल है वो कहां पर होगी आपकी? माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होगी। क्रेब्स साइकिल क्या करती है? क्रेब्स साइकिल ही आपकी क्या बनाती है? एटीपी बनाती है, ठीक है। और जो क्रिस्टा क्या होता है? Folding of the inner membrane of the mitochondria, जिसके ऊपर ऑक्सीसोम्स प्रेजेंट होते हैं, और ऑक्सीसोम क्या करते हैं आपके एफ वन पार्टिकल भी बोलते हो, जो फाइनली क्या करते हैं? एटीपी सिंथेसिस में हेल्प करते हैं, क्योंकि इनके पास क्या होता है? एटीपी सिंथेटेज एंजाइम होता है, ठीक है। क्लियर है। अब हम चलते हैं स्ट्रक्चर की तरफ। ये है आपकी आउटर मेम्ब्रेन, ठीक है। इनर मेम्ब्रेन के पास बहुत ज्यादा क्या प्रेजेंट होंगे आपके? फोल्ड प्रेजेंट होंगे, और उन फोल्ड को आप क्या कहते हो? उन फोल्ड को आप कहते हो क्रिस्टा, ठीक है। इनर मेम्ब्रेन, आउटर मेम्ब्रेन, जो अंदर का जो मटेरियल है, जो लिक्विड मटेरियल है, आप उसको क्या बोलते हो? Mitochondrial matrix. इसके पास डीएनए भी होगा, राइबोसोम्स हैं तो क्या बनेंगी? प्रोटीन भी बनेंगी, ठीक है। ये स्ट्रक्चर आपकी किसकी? माइटोकॉन्ड्रिया की।
अब हम करते हैं फंक्शन। फंक्शन आपको मैंने बता दिया है, स्टोर करता है एनर्जी को, प्रोटीन सिंथेसिस करने में हेल्प कर, क्योंकि राइबोसोम है, राइबोसोम आखिर में क्या बनाएंगे, प्रोटीन बनाएंगे, ठीक है। And it is the function of the function is to produce and store the energy in the form of ATP. Oxysome contain enzymes for the ATP production, और यहीं पर क्या होती है आपकी क्रेब साइकिल होती है, ठीक है, यहीं पर क्या होती है आपकी क्रेब साइकिल होती है। अब हम करते हैं कुछ क्वेश्चंस। क्वेश्चन क्या है, mitochondria and plastids are able to synthesize some of their proteins because, मतलब माइटोकॉन्ड्रिया और प्लास्टिड है ना, मतलब कुछ सेल्फ ही अपनी प्रोटीन बना लेते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि इनके पास क्या होता है, डीएनए एंड राइबोसोम। इनके पास क्या होता है, डीएनए एंड राइबोसोम। जिस ऑर्गेनल के पास डीएनए एंड राइबोसोम है वो अपने प्रोटीन खुद बना लेता है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, DNA and ribosome. Mitochondria and plastid ये क्या करते हैं, इनके पास खुद का डीएनए एंड क्या है, राइबोसोम इसके पास है। आगे क्वेश्चन है, which organelle of the cell is called power house of the cell. Power house of the cell is known as mitochondria. Mitochondria is known as power house of the cell. ये बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंट क्वेश्चन है, ठीक है। आगे चलते हैं हम, power house of the cell क्यों? क्योंकि अभी मैंने बताया बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंट है, आपको ये पता होना चाहिए। Mitochondria, organelle other than nucleus contain DNA, मतलब न्यूक्लियस के पास तो क्या है डीएनए, लेकिन और किसके पास न्यूक्लियस है, किसके पास है आपका माइटोकॉन्ड्रिया के पास, ठीक है। ये क्वेश्चंस आए हुए हैं आपके previous year. Previous year question करना क्यों इंपॉर्टेंट है? देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करना इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको आइडिया लग जाता है कि आपने कितनी डेप्थ में पढ़ना है और कहाँ से क्वेश्चन आता है। अगर मैंने अभी बताया कि माइटोकॉन्ड्रिया पे इतने क्वेश्चन आए तो इसका मतलब आपके दिमाग के बत्ती खुल गई होगी कि यहाँ से क्वेश्चन आते हैं तो इसका मतलब मेरे को ये चीजें बार बार पढ़नी है, रिवाइज करनी है, ठीक है। अब हम चलते हैं आगे। आगे क्या है question, in a cell which organelle other than nucleus contain DNA. अभी मैंने बताया डीएनए न्यूक्लियस किसके अंदर प्रेजेंट है, आपका माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। That's why ये अपने कुछ प्रोटीन राइबोसोम भी है तो कुछ प्रोटीन खुद ही बना लेता है। आगे चलते हैं हम प्लास्टिड। प्लास्टिड भी क्या है, डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर है, which is found only in the plant cell. It is termed by given by Haeckel ने इसकी टर्म दी थी, ठीक है। अब देखिए तीन टाइप के प्लास्टिड होते हैं, कौन कौन से, ल्यूकोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट एंड क्लोरोप्लास्ट। ये आपने ध्यान में रखना है। यहां से, से सिर्फ क्वेश्चन क्या आया, देखिए ये नाम से ही क्वेश्चन आया कि देखो जो क्लोरोफिल है, जो ग्रीन कलर के लिए जो रिस्पॉन्सिबल है प्लांट्स, किसकी वजह से है आपका क्लोरोप्लास्ट, ठीक है। क्रोमोप्लास्ट क्या करता है, क्रोमोप्लास्ट और ल्यूकोप्लास्ट ही स्टोर करते हैं। ल्यूकोप्लास्ट क्या स्टोर करेगा, ल्यूकोप्लास्ट स्टोर करेगा, तीन टाइप का होता है इसके अंदर, ठीक है। ल्यूकोप्लास्ट, कौन सा ल्यूकोप्लास्ट ऑयल स्टोर करेगा, कौन सा प्रोटीन स्टोर करेगा, कौन सा कार्बोहाइड्रेट स्टोर करेगा, और आप उसको क्या क्या बोलते हो। तो ल्यूकोप्लास्ट क्या है, नॉन पिगमेंटेड है। नॉन पिगमेंटेड है तो इसका मतलब कलरलेस होगा, मतलब कोई भी कलर इसके अंदर प्रेजेंट नहीं होगा। क्या क्या स्टोर करता है, अगर वो एल्यूरोप्लास्ट को, एल्यूरोप्लास्ट किसको बोलते हैं, वो अगर प्रोटीन स्टोर करे, प्रोटीन स्टोर करे तो एल्यूरोप्लास्ट, अगर फैट और ऑयल स्टोर करे तो क्या होगा एलियोप्लास्ट, अगर वो स्टार्च स्टोर करे तो उसको क्या बोलोगे अमाइलोप्लास्ट। ये नाम ही याद रखना है, ये याद रखना है बस। ल्यूकोप्लास्ट कलरलेस है, कलरलेस है तो इसका मतलब कोई भी पिगमेंट उसके अंदर नहीं प्रेजेंट होगा।
प्रोटीन स्टोर किया तो आप उसको क्या बोलोगे, अल्यूरोप्लास्ट, ठीक है। और स्टार्च स्टोर किया तो अमाइलोप्लास्ट एंड इलियो, इलियोप्लास्ट का मतलब क्या है, वो फैट स्टोर कर रहा है, ठीक है। क्लोरोप्लास्ट का मतलब क्लोरोफिल प्रेजेंट है, ग्रीन कलर जो रिस्पॉन्सिबल है प्लांट्स का वो किसकी वजह से होता है आपका, क्लोरोप्लास्ट की वजह से होता है। क्रोमोप्लास्ट क्या है, coloured pigment other than green, मतलब ग्रीन के अलावा अगर कोई और भी पिगमेंट है तो आप उसको क्या बोलते हो, क्रोमोप्लास्ट बोलते हो, ठीक है। तो ये था आपका प्लास्टिड। प्लास्टिड के तीन type, chloroplast, chromoplast and leucoplast. Leucoplast का मतलब कलरलेस, क्रोमोप्लास्ट के अंदर ग्रीन को छोड़ के कोई भी कलर, और जो क्लोरोप्लास्ट है मतलब ग्रीन कलर, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है कि कौन सा आपका फैट, अगर आपसे एल्यूरोप्लास्ट, अमाइलोप्लास्ट, इलियोप्लास्ट से क्वेश्चन नहीं आता है तो क्वेश्चन क्या आ जाएगा कि कौन सा क्लोरोप्लास्ट इसमें से आपका फैट स्टोर करता है, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, ल्यूकोप्लास्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीजें आपने ध्यान में रखनी है। आगे चलते हैं हम कि chloroplast have the following parts, मतलब क्लोरोप्लास्ट की स्ट्रक्चर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कि सबसे पहले मैं बात करती हूँ ग्रेना। ग्रेना क्या होते हैं, it constitute the lamellar system, these are found in the layered on the top of the each other, these stacks are called grana. मतलब थाइलोकोइड है, थाइलोकोइड के बहुत ज्यादा स्ट्रक्चर मिलके आपके क्या बनाएंगे, आपके ग्रेना बनाएंगे, ठीक है। And each granum of the chloroplast is formed by the superimposed compartments known as thylakoids. Function क्या है, these are the sites where the light reactions occur. Grana के अंदर क्या होता है, लाइट रिएक्शन। एक तो लाइट रिएक्शन होती है, दूसरा क्या होती है, डार्क रिएक्शन। लाइट रिएक्शन कहां पर होती है, again it is very important, जो लाइट रिएक्शन होती है वो कहां पर होगी आपकी ग्रेना के अंदर, जो कि बहुत सारे थाइलोकॉइड से मिलके बने होंगे। और जो डार्क रिएक्शन है, डार्क रिएक्शन कहां पर होगी आपकी, स्ट्रोमा के अंदर होगी, ठीक है। डार्क रिएक्शन कहां पर होगी, स्ट्रोमा के अंदर। तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये जैसे स्ट्रक्चर है, आउटर मेम्ब्रेन, इनर मेम्ब्रेन, ये भी डबल मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर है, ठीक है। ये हो गया आपका स्ट्रोमा। स्ट्रोमा के अंदर क्या है आपका, डार्क रिएक्शन की साइट है, बहुत ज्यादा थाइलोकॉइड्स मिलके आपके क्या बनाते हैं, ग्रेनम बनाते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं stroma, it is the granular transparent substance, जिसको आप मैट्रिक्स भी बोल सकते हो। Grana are embedded in it, beside grana there also contain lipid droplets, grains, ribosome and double stranded circular DNA, ठीक है। तो इसका मतलब क्लोरोप्लास्ट के ऊपर भी क्या है, डीएनए है, तो डीएनए है तो इसका मतलब ये अपने ऑर्गेनल्स खुद बना सकता है। Function, it is the site for the dark reaction for the photosynthesis, ठीक है। अब हम चलते हैं आगे क्वेश्चंस की तरफ। The cell organelle storing substances like starch, oil and protein, कौन स्टोर करता है, प्लास्टिड। प्लास्टिड भी कौन सा, ल्यूकोप्लास्ट, ठीक है। Various color of flower and fruits in plants are due to the presence of, कौन सा जो मतलब रेड कलर नहीं, इसको मतलब आप रेड भी बोल सकते हो, बहुत सारे जो कलर आते हैं ना फ्लावर में, फ्रूट में, वो किसकी वजह से आते हैं, तो ग्रीन कलर होता तो क्या हो जाता आपका क्लोरोप्लास्ट, लेकिन फ्लावर और जो फ्रूट में डिफरेंट डिफरेंट कलर आते हैं तो इसका मतलब क्या था, क्रोमोप्लास्ट। क्रोमोप्लास्ट का मतलब क्या था, कोई भी कलर अदर देन ग्रीन, ठीक है, वो कि, को, किस आ, क्रोमोप्लास्ट उसके लिए क्या था, रेस्पॉन्सिबल था, ठीक है। आगे हम चलते हैं।
अपना एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से जो क्वेश्चन आता है वो आता है स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या करती है और रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या करती है, ठीक है। तो it is the network of the membrane present in the cytoplasm and it is discovered by the Porter, Claude and Fulan, ये आपने याद रखना है। And these are present in the all the cell except prokaryotes and mammalian RBC. There are made up of the three components. तीन कंपोनेंट कौन कौन से? Cisternae, vesicle and tubule. Cisternae है, वेसिकल्स एंड ट्यूबुल्स है, ठीक है। Cisternae, these are the long flat and parallelly arranged unbranched tubules, ठीक है। ये अनब्रांच्ड ट्यूबुल्स हैं। These are formed from the successive layer of the nucleus and these are found cell which are active in protein synthesis. जो मतलब उन्हीं के अंदर मिलेंगी जो ज्यादा एक्टिव है, किसके अंदर? प्रोटीन सिंथेसिस के अंदर, ठीक है। वेसिकल्स होंगे एंड क्या होंगी आपकी ट्यूबुल्स। वेसिकल क्या होंगे? स्फेरिकल राउंड स्ट्रक्चर्स होती हैं, और ट्यूबुल्स मतलब ये ट्यूबुलर लाइक जो, अ, स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं आप उसको क्या बोलते हो? आप, अ, ट्यूबुल्स बोलते हो, जो किसका पार्ट है आपका? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का पार्ट है, ठीक है। तो मतलब ये देखिए आप, आपको दिख रहा होगा जो ट्यूबुल्स लाइक स्ट्रक्चर है, ट्यूब्यूल्स वेसिकल मतलब स्ट्रक्चर आपकी ये, और ये आपका राइबोसोम इसके ऊपर क्या प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। ज्यादा डिटेल में आपके नहीं आता, जो क्वेश्चन आता है वो यहाँ से आता है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के कितनी टाइप्स? दो type, rough endoplasmic reticulum and smooth endoplasmic reticulum. Rough endoplasmic reticulum क्या करते हैं? रफ का मतलब है यहाँ पर प्रेजेंट होंगे क्या? राइबोसोम, ठीक है। रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का मतलब क्या है? यहाँ पर प्रेजेंट होंगे राइबोसोम। स्मूथ एंडोप्लाज्मिक का मतलब क्या है? यहाँ पर स्मूथ है तो इसका मतलब राइबोसोम एब्सेंट है, ठीक है। स्मूथ है मतलब राइबोसोम एब्सेंट है। रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का मतलब क्या है कि ये राइबोसोम इसके ऊपर प्रेजेंट है तो प्रोटीन बनेंगे। प्रोटीन कहां पर बनेंगे? रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर। स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, स्मूथ है तो इसका मतलब राइबोसोम एब्सेंट है। अगर राइबोसोम एब्सेंट है तो इसका मतलब प्रोटीन नहीं बनेगा, तो क्या बनेगा? यहां पर ये जो हेल्प करती है लिपिड फॉर्मेशन में हेल्प करती है। किसमें हेल्प करती है? लिपिड फॉर्मेशन में ये हेल्प करती है, ठीक है। समझ में आया? डिटॉक्सिफिकेशन का काम कौन करता है? Smooth endoplasmic reticulum. तो ये जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है ना, it helps in biogenesis. ये बायोजेनेसिस क्या है? बायोजेनेसिस का मतलब क्या है? Formation of plasma membrane. अब जल्दी से मुझे रिकॉल करके ये बताओ, जो फ्लूइड मोजाइक मॉडल था जो सिंगर एंड निकोलसन ने दिया था, उसमें मैंने बताया था कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ना, it is made up of the lipid bilayer and protein. किस किस से मिलकर बनी होती है? Lipid bilayer and protein. तो लिपिड कौन बना रहा है? Smooth endoplasmic reticulum. Protein कौन बना रहा है आपका? Rough endoplasmic reticulum. तो हो गया ना बायोजेनेसिस। तो इसका मतलब जो endoplasmic reticulum is help in formation of plasma membrane, आप उसी को क्या बोलते हो? बायोजेनेसिस बोलते हो, ठीक है।
आगे हम चलते हैं फंक्शन ऑफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम मैंने बता दिया आपको, steroids, fat, cholesterol, protein synthesis सब कौन करेगा आपका, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम करेगा, ठीक है। तो endoplasmic reticulum is present in, कहां पर प्रेजेंट होगी, न्यूक्लियस, न्यूक्लियोलस, क्रोमोसोम या फिर साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म के अंदर होगी, ठीक है। Detoxification of the drugs and toxic substances कौन करेगा आपका, लाइसोसोम, गोल्जी बॉडी, राइबोसोम या फिर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। आगे the lipid and protein essential for the formation of the plasma membrane are synthesized, मैंने अभी बताया लिपिड एंड प्रोटीन का मतलब क्या है, बायोजेनेसिस कौन करेगा आपका, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। क्यों? क्योंकि जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वो क्या बनाएगा आपका, प्रोटीन, एंड जो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वो क्या बनाएगा आपका, लिपिड बनाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, which one of the following is help in the formation of the plasma membrane, again is the same question, endoplasmic reticulum, ठीक है। आगे क्वेश्चन है the common component of the membrane of organelles, mitochondria, endoplasmic reticulum and nucleus. तो मतलब क्या है, सबका जो मेन कंपोनेंट क्या है, ऑप्शन है glycolipid, nucleoprotein, glycoprotein and lipoprotein. तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, लाइपोप्रोटीन। ये सारी के सारे की पॉइंट्स हैं, हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। आगे हमारा क्वेश्चन है the capsule present in bacteria. देखिए ये एक नया क्वेश्चन है कि जो कैप्सूल है बैक्टीरिया का उसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, तो उसके अंदर प्रेजेंट होता है आपका क्या, ग्लाइकोप्रोटीन, मतलब उसके अंदर प्रोटीन भी होती है और दूसरा क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट्स भी होते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन है glycolipid and protein, phospholipid and proteins and polysaccharide and protein and all of these. तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, पॉलीसैकेराइड एंड प्रोटीन, ठीक है। समझ में आया? तो मतलब ग्लाइकोप्रोटीन, ठीक है, क्या होगा आपका, ग्लाइकोप्रोटीन। तो यानी कि ग्लाइको का मतलब क्या है आपका, ग्लाइको का मतलब है आपका शुगर, शुगर का मतलब पॉलीसैकेराइड एंड ऊपर से प्रोटीन। तो जो बैक्टीरिया की जो कैप्सूल है it is made up of the glycoprotein, ठीक है। आगे हम चलते हैं कि यार गोल्जी अपैरेटस क्या होता है। गोल्जी अपैरेटस सबसे पहले आपने ये ध्यान रखना है कि किस साइंटिस्ट ने दिया था, नाम से आपको पता चल रहा है Camillo Golgi. And in plant, plant के अंदर गोल्जी बॉडी को हम क्या बोलते हैं, डिक्टायोसोम्स। पैरोक्सिसोम्स और डिक्टायोसोम्स में कंफ्यूजन नहीं होना है, ठीक है। तो क्या बोलेंगे आप इसको, dictyosomes. It is a single membrane bound structure, double membrane bound structure नहीं है, क्या है, सिंगल मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर, ठीक है। And it is absent in prokaryotes and mammalian RBC, ठीक है। आगे ये आपकी यही दोबारा से आ गया है कि ये ध्यान रखना है कि एक होता है सिस फेस और दूसरा क्या होता है आपका ट्रांस फेस होता है, ठीक है। It is also made up of the vesicle, cisternae and tubule से ये मिलके बनी है, ठीक है।
आगे हम चलते हैं कि function, it helps in the formation of lipid, it help in the formation of middle lamella, ये ध्यान में रखना है। मिडल लैमेला मतलब क्या है, जंक्शन दो जो सेल को कनेक्ट करता है। It is the secretory in nature, it helps in the melanin synthesis, lipid and protein synthesize in the endoplasmic reticulum and packed and modified at Golgi complex. जितने भी जो प्रोटीन और जो लिपिड है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ने बना दी, ठीक है, उसके बाद जो पैकेजिंग का जो काम करता है वो कौन करेगा, आपका गोल्जी अपैरेटस करेगा, ठीक है, वो कौन करेगा, आपका Golgi apparatus. They provide the site of the assembly of the new material, ठीक है। तो these are the few functions of the Golgi body, ये आपको ध्यान में रखना है। अब बात करते हैं हम वैक्यूल की, ठीक है। वैक्यूल का मतलब क्या है, these are the membrane bound region in the cytoplasm containing water and other substances, these are bounded by a single membrane. जो वैक्यूल है, वैक्यूल की जो मेम्ब्रेन है उसका ध्यान में रखना है, उस मेम्ब्रेन को आप क्या बोलते हो, टोनोप्लास्ट, ठीक है, ये चीजें आपने ध्यान रखनी है। एनिमल्स के अंदर वैक्यूल्स का कोई काम नहीं है, ठीक है, तो इसलिए इनका जो साइज है बहुत छोटा प्रेजेंट होगा। लेकिन जो प्लांट सेल की बात करूँ तो जो 90% ऑफ the volume है वो किसके अंदर, वो, वो कौन ऑक्यूपाई करके बैठा है, आपका वैक्यूल ऑक्यूपाई करके, करके बैठा है। प्लांट के अंदर क्यों, क्योंकि जो ऑस्मोटिक जो कंसंट्रेशन है उसको बैलेंस करेगा, लेकिन एनिमल के अंदर इसकी जरूरत नहीं होती, तो वैक्यूल्स की जो साइज है बहुत छोटी होती है, ठीक है। तो it also stores the toxic metabolic products of the plants and it helps in the maintaining the osmotic pressure, ठीक है। तो these are the few function, ये ध्यान रखना है कि एनिमल के अंदर जरूरत नहीं होती, ठीक है, तो इसलिए इसका साइज बहुत छोटा होता है। और मेम्ब्रेन जो होती है किसकी, आपकी वैक्यूल की, आप उसको क्या बोलते हो, टोनोप्लास्ट, उसको क्या बोलते हो आप, टोनोप्लास्ट, ठीक है। नेक्स्ट हम करते हैं टर्जिडिटी ऑफ the cell. जो टोनोप्लास्ट है ना, वो क्या, जो टर्जिडिटी है सेल की, that is maintain by the vacuole, ठीक है। वैक्यूल की मेम्ब-, जो मेम्ब्रेन है आप उसको क्या बोलते हो, टोनोप्लास्ट, और वैक्यूल ही क्या करेगा, सेल की टर्जिडिटी मेंटेन करेगा, ठीक है। Lysosomes, lysosomes are known as suicidal bag, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लाइसोसोम क्या है, सुसाइडल बैग है, ठीक है, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि यहाँ से क्वेश्चन आया है, बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंट। जो डिस्कवरी है क्रिश्चियन डी ड्यूवेनी की थी, साइंटिस्ट का ना, नाम ध्यान रखना है। These are also the single membrane bound structure, animals के अंदर और प्लांट के अंदर दोनों के अंदर ही प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। These are, ये आपको ध्यान में नहीं रखनी है, that, this structure you will study in the higher classes. They contain the hydrolyzing enzymes that are uh, that are acidic hydrolase. इनके अंदर हाइड्रो एसिडिक जो एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं आप उसको क्या बोलते हैं, एसिडिक हाइड्रोलेज प्रेजेंट होते हैं। मेन जो इनका काम है ना, जितना भी जो वेस्ट मटेरियल है वो स्टोर करेंगे, उसके बाद खुद बर्स्ट हो जाएंगे, उस, uh, जितना भी जो, डेड uh, जो सामान है वो जाके स्टोर किसके अंदर हो जाएगा, लाइसोसोम के अंदर, और उसके बाद उसको भी खत्म कर देंगे और खुद ही क्या बन जाएंगे, खुद ही क्या हो जाएंगे, बर्स्ट हो जाएंगे। That's why lysosomes are known as suicidal bags, मतलब सुसाइडल बैग्स होते हैं, खुद की ही हत्या करते हैं ये, ठीक है। The main function is digestion, they are kind of the waste disposal system, they help in the digesting the foreign material and worn out the cell, ठीक है।
And during the disturbances in cellular metabolism, in case of cell damage, lysosome burst and their enzymes are released into the cytoplasm. मतलब एंजाइम के अंदर, इसके अंदर बहुत ज्यादा एंजाइम्स होते हैं, ठीक है, एंजाइम्स होते हैं, जब सेल को रिक्वायरमेंट होगी तो ये क्या हो जाएंगे, बर्स्ट हो जाएंगे एंड ये अपना एंजाइम्स क्या कर देंगे, रिलीज कर देंगे, ठीक है। तो this is known as आपका lysosomes, that's why these are known as suicidal bags, ठीक है। नेक्स्ट हम करते हैं question, which one of the cell is also termed as suicidal bag? Lysosomes, ठीक है। जितने भी जो digestive enzymes containing the cell organelle, कौन हो गया आपका, लाइसोसोम हो गया, ठीक है। आगे है पेरोक्सिसोम, ठीक है। पेरोक्सिसोम क्या होते हैं? These are the structure were first described from the liver and kidney cell by the, देखो जो मेन काम है ना पेरोक्सिसोम का वो क्या है, डिटॉक्सिफिकेशन, ठीक है। नाम क्या है, डिटॉक्सिफिकेशन। कैसे? जितने भी जो अमीनो एसिड्स वगैरह होते हैं उनका पहले क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा। ऑक्सीडेशन होने के बाद क्या होगा आपका, सॉरी अगर मैं बात करूं कि अमीनो एसिड्स होते हैं, ठीक है, ये अमीनो एसिड सबसे पहले इनके अंदर कैटालेज एंजाइम होता है। कैटालेज एंजाइम क्या करेगा, इन अमीनो एसिड को एच टू ओ टू के अंदर तोड़ देगा। एच टू ओ टू क्या है आपका, पेरोक्साइड है, ठीक है। और इसका उसके बाद होगा ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन होने के बाद क्या रिलीज होगा आपका, वाटर। तो इसका मतलब क्या है, जो एच टू ओ टू है ये क्या है, टॉक्सिक है, और ये टॉक्सिक है and it is removed with the help of catalase enzyme and this catalase enzyme is the part of peroxisome. तो हेल्प कर दिया ना इसने डिटॉक्सिफिकेशन में, ठीक है। तो this structure was the first described from the liver and kidney cell by the Rodin. In plant cell they were first, uh, observed in the germinating seed, ठीक है। The term peroxisome was first by D. Duve and this is also known as uricosome. Peroxisomes are ovoid granular shape structure होती है, ठीक है। In green leaves of C3 plant, peroxisome also help in the carrying of the photorespiration and in animal cell they carry out lipid metabolism. They contain important enzymes as oxidase, pa-, uh, perox-, peroxide producing enzyme and peroxidases and catalases. मतलब बहुत ज़्यादा इनके अंदर एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं पेरोक्सिसोम के अंदर, ठीक है, जो डिटॉक्सिफिकेशन का काम करते हैं, क्योंकि जो एच टू ओ टू है it is very toxic, ठीक है। तो ये है आपका पेरोक्सिसोम। अ, एनिमल के अंदर लिपिड मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करते हैं, प्लांट के अंदर ये फोटो रेस्पिरेशन में भी हेल्प करते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं हम ग्लाइऑक्सीसोम। ग्लाइऑक्सीसोम क्या है, was the first person to discover these organelle, uh, Baviers. ये साइंटिस्ट का नाम क्या है आपका, बेवियर्स। बेवियर ने सबसे पहले इसको डिस्कवर किया था, ठीक है। इसका साइज बहुत छोटे साइज के होते हैं and these are the single unit membrane होते हैं, ठीक है, सिंगल यूनिट मेम्ब्रेन होते हैं। They are found in the plant cell particularly in the germinating fatty seeds, ठीक है। देखो जो ये जो मेन काम है इनका, जो ग्लाइऑक्सिलेट साइकिल को मेंटेन करना है। किसको मेंटेन करना है, ग्लाइऑक्सिलेट साइकिल को। मतलब जो फैट है वो किसके अंदर कन्वर्ट हो रहा है आपका, कार्बोहाइड्रेट के अंदर कन्वर्ट हो रहा है with the help of glyoxysome, ठीक है। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, अ, फंक्शन है इसका।
राइबोसोम, राइबोसोम का जो साइंटिस्ट है वो है जी पैलेट ने इसको डिस्कवर किया था सबसे पहले। प्लांट्स के अंदर भी प्रेजेंट होंगे और किसके अंदर होंगे, एनिमल्स के अंदर भी होंगे। प्लांट्स के अंदर होंगे सेवेंटी एस टाइप के राइबोसोम, एनिमल्स के अंदर होते एटी एस टाइप के ribosome. Ribosome helps in the protein synthesis, that's why ribosomes are known as protein factory. ठीक है, अब हम देखते हैं कि यार राइबोसोम को प्रोटीन फैक्ट्री आप बोलते हो, सेवेंटी एस और एटी एस क्या है। देखिए जो S is a Svedberg unit है। देखिए जो सेवेंटी एस है वो किसके अंदर होंगे, राइबोसोम के अंदर, और एट्टी एस किसके अंदर होंगे, यूकैरियोट्स के अंदर। तो seventy S is further divided into fifty S and thirty S, सिर्फ इतना याद रखना है आपने। और यूकैरियोट्स जो eighty S is divided into sixty S and forty S. जब ट्रांसलेशन होगा तब ये दोनों यूनिट पास आएंगी और किसमें हेल्प करेंगी, प्रोटीन सिंथेसिस में। तो seventy S is divided into fifty S and thirty S and eighty S is divided into sixty S and forty S. ठीक है, ये सिर्फ आपने ध्यान में रखना है और इससे ज्यादा आपके सिलेबस में नहीं है। क्वेश्चन क्या है, the sub unit of the ribosome in cell of nephron. Nephron का मतलब आपका ऑफ माउस, माउस मतलब यूकैरियोट्स, यूकैरियोट के अंदर क्या प्रेजेंट होगा आपका एटीएस, है ना। तो ATS is further divided into sixty S and forty S, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ से डी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं हम प्लांट सेल और एनिमल सेल में बीच में क्या क्या डिफरेंस है, ये आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो। प्लांट सेल के अंदर सेल वॉल प्रेजेंट नहीं होती, ठीक है, सबसे ज्यादा साइज किसने घेरा होता है आपका, वैक्यूल ने घेरा होता है, ठीक है, और इसके अंदर वैक्यूल है तो आउटर टोनोप्लास्ट भी प्रेजेंट होगा। तो प्लांट के अंदर ये प्लास्टिड प्रेजेंट होंगे क्या, कौन से, क्लोरोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट एंड ल्यूकोप्लास्ट। तो ये फ्यू है डिफरेंस प्लांट सेल और एनिमल सेल के बीच में, ठीक है। अब हम बात करते हैं प्लांट्स और एनिमल सेल में। यहाँ पर जो मेन क्या है आपका वैक्यूल है, सारी की सारी चीजें घेरी हुई है। यहाँ पे जो वैक्यूल्स होते हैं बहुत छोटे होते हैं, ठीक है। तो ये जो सेम ही है डिफरेंस जो हम ऑलरेडी इसके अंदर पढ़ चुके हैं। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन की। क्वेश्चन क्या है आपका कि Navya observed one slide through the microscope, it is almost the entire cell space was occupied by the vacuole. मतलब एक, एक लड़की ने एक सेल देखी माइक्रोस्कोप से और उसने देखा तो सारा का सारा पार्ट उसके अंदर वैक्यूल है, तो मतलब नाइन्टी परसेंट वैक्यूल है। कौन सी सेल होती है? ऑफकोर्स कौन सी सेल होगी आपकी, प्लांट सेल, ठीक है। आगे क्वेश्चन है which one of the following is not present in the animal cell. ये प्लांट और एनिमल सेल के बीच में बता ही दिया था जब मैंने सारी की सारी ऑर्गेनल्स कराई। कौन कौन सी कराई आपकी, मैंने कराई प्लास्टिड। प्लास्टिड किसके टाइप के होते थे, क्लोरोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट एंड ल्यूकोप्लास्ट। तो प्लास्टिड का काम ही नहीं है एनिमल सेल के अंदर, तो ये चीज इसके अंदर क्या होती है आपकी, एब्सेंट होती है, ठीक है। आगे हम चलते हैं साइटोस्केलेटन। देखिए साइटोस्केलेटन का मतलब क्या है, साइटोस्केलेटन का मतलब है कि मतलब ये जो स्ट्रक्चर्स होती हैं सेल को मूवमेंट भी प्रोवाइड करेंगे, सपोर्ट भी प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। तीन टाइप के फिलामेंट होते हैं, सिर्फ आपने याद रखना है, microfilament, microtubule and intermediate filament, ठीक है। ये सारी की सारी स्ट्रक्चर होती है। माइक्रोफिलामेंट का काम क्या है, सेल की शेप को मेंटेन करना, ठीक है। माइक्रोट्यूबुल का काम क्या है, ये इनके अंदर ट्यूबुलिन प्रोटीन होती है, ठीक है। तो ये दोनों के काम सेम ही है, माइक्रोफिलामेंट के एंड माइक्रोट्यूबुल के, ठीक है। आगे हम चलते हैं इंटरमीडिएट फिलामेंट। इनका जो साइज है वो इन दोनों के बीच में होता है। इंटरमीडिएट फिलामेंट का। In most animal cell they form the basket around the nucleus and are present in the cell cell junction. जो एक सेल और दूसरे सेल के जो बीच में जो कनेक्शन होता है आप उसको सेल जंक्शन बोलते हो, और वहां पर क्या प्रेजेंट होंगे आपके इंटरमीडिएट फिलामेंट, ठीक है। क्वेश्चन क्या है आप ये पढ़ते हैं क्वेश्चन देखिए, आपने सारे की सारी सेल ऑर्गेनेल की है, अगर आपने सारी की सारी चीजें पढ़ ली ना जितनी अभी कराई है, की पॉइंट्स कराए, आप आराम से क्वेश्चन करोगे। कैसा क्वेश्चन है कि राइबोसोम है, राइबोसोम क्या करेगा आपका, it will help in the protein synthesis. Mitochondria, mitochondria is known as power house of the cell. Nucleus का मतलब ये मास्टर है जो सारे के सारे फंक्शन को कंट्रोल करता था, इसका मतलब कंट्रोल फंक्शन है। लाइसोसोम क्या था आपका, सुसाइडल बैग, ठीक है, जो आ, सेल को जब रिक्वायरमेंट होगी तो इसके अंदर जितने भी जो एंजाइम्स है वो क्या हो जाएंगे, बर्स्ट हो जाएंगे। तो यहाँ से जो आंसर हो जाएगा आपका मतलब पी का क्या है आपका थर्ड, एंड क्यू का आपका मतलब फोर, are का फर्स्ट एंड लाइसोसोम एस का आपका फर्स्ट। तो यहाँ से जो आंसर हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा, ए, ठीक है। तो यहाँ से आपने क्वेश्चंस भी किए, की पॉइंट्स भी किए, तो I hope आपको बड़ा मजा आया होगा। सारी की सारी चीज़ें आपने कवर कर ली है इसके अंदर, सिर्फ आपका काम है चीज़ों को बार बार पढ़िए, रिवाइज किए। जल्दी मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए। All the very best, thank you so much.